हेलो दोस्तों, नमस्कार, mkstudy में आपका स्वागत है। मैं बताऊंगा आज math class 12 प्रश्नावली 7.1। तो देखिए, निम्नलिखित फलकों के प्रति अवकलज यानी समाकलन निरीक्षण विधि द्वारा हमें चलिए ज्ञात करते हैं। देख देखिए integration sine two x d x है, इसका इंटीग्रेशन हुआ, इंटीग्रेशन करना है। देखिए साइन एक्स का इंटीग्रेशन होता है माइनस कॉस एक्स का गुणांक टू एक्स है तो टू एक्स हो जाएगा। देखिए एक्स का गुणांक दो है तो बटे में हो जाएगा दो, ये आंसर है, प्लस सी। देखिए अब दूसरा नंबर सवाल है, दूसरा नंबर सवाल है हमारा कॉस थ्री एक्स, तो इसका इंटीग्रेशन करेंगे। देखिए अब इसका इंटीग्रेशन करेंगे cos three x d x. देखिए कॉस थ्री एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, कॉस थ्री एक्स का इंटीग्रेशन होता है साइन थ्री एक्स, एक्स का गुणांक कितना है तीन है तो बटे में आ जाएगा तीन, प्लस सी, ये आंसर है। देखिए अब तीसरा नंबर सवाल है, तीसरा नंबर हमारा सवाल क्या है, ई के पावर टू एक्स, इसका इंटीग्रेशन करेंगे। देखिए इसका इंटीग्रेशन करेंगे ई की power two x d x है, तो हमें देखिए इसका इंटीग्रेशन करना है ई के पावर टू एक्स, तो ई के पावर टू एक्स, ई के ई के पावर एक्स का इंटीग्रेशन होता है ई के पावर ई एक्स, तो ई के power two x into x का गुणांक कितना, एक्स का गुणांक दो है तो बट्टे में आ जाएगा दो, प्लस सी, ये आंसर है। तो देखिए चौथा नंबर सवाल है integration a x plus b का होल स्क्वायर डी एक्स है, तो इसका इंटीग्रेशन करेंगे ए एक्स प्लस बी का होल स्क्वायर डी एक्स है। देखिए इसका इसका फार्मूला क्या होता है, एक्स के पावर एन प्लस वन बटे एन प्लस वन फार्मूला होता है। देखिए हो जाएगा, देखिए इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा ए एक्स प्लस बी की पावर कितना है टू प्लस एक जोड़ना है नीचे, नीचे टू प्लस वन। अब एक्स का गुणांक कितना ए है तो इसको बटे में कर देंगे तो हो जाएगा वन अपान ए, तो हो जाएगा देखिए इसका हो जाएगा वन अपान दो एक तीन हो जाएगा, थ्री ए हो गया, कोष्टक में ए एक्स प्लस बी के पावर दो एक तीन तो तीन हो जाएगा, ये आंसर है। देखिए देखिए इसके इस तरह लिख सकते three a one upon three a कोष्टक में ए एक्स प्लस बी के power three plus c, c लगाया जाता है, ये आंसर है। तो पाँच नंबर देखते हैं। देखिए sine two x minus four e two three x है, तो इसका इंटीग्रेशन करेंगे। देखिए साइन टू एक्स अलग अलग कर लेंगे, d x minus four constant तो फोर बाहर कर लेंगे, हो जाएगा e three x d x. देखिए साइन साइन एक्स का अवकलन क्या होता है, इंटीग्रेशन क्या होता है, देखिए साइन एक्स साइन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, साइन एक्स का इंटीग्रेशन होता है माइनस cos two x, x का गुणांक दो हो तो बटे दो आ जाएगा, माइनस चार ई के पावर एक्स का, देखिए ये इसको पूरा एक्स मान लेंगे तो ये थ्री एक्स को एक्स मान लेंगे तो इसका होता है ई के पावर एक्स का इंटीग्रेशन ई के पावर थ्री एक्स, गुणांक एक्स का कितना है तीन है तो बटे तीन आ जाएगा, प्लस सी तो हो जाएगा minus one upon two cos two x minus चार बटे तीन ई के power three x plus c, ये आंसर है। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी, वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।